हेलो दोस्तों नमस्कार श्वागत है आप सभी का अपने यूटूब चैनल तन्वीकी रसोई में तो आज मैं आप सभी के साथ सेर करने वाले हूँ कांदा पोहे की रेसिपी यह पोहा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही खिला खिला बनेगा दोस्तों पोहा एक ऐसी नास्ते की रेसिपी है जो हर घर में सुबह बनता ही बनता है और यह बहुत ही हल्दी भी होता है तो चलिए आज फटा पट से हम बनाते हैं कांदा पोहा बनाने के लिए यहां पर मैंने पोहा ले लिया है तो मैं पोहा बना रहे हूँ लगबग 6-7 लोगों के लिए आप जितना बनान पानी डाल करके इसको बण़िया तरीके से धोलेंगे गभबग तेन चार बार पानी से अच्छे से धोलेंगे तो यहां पर आप देख सकते हो मैंने इसको बहुत ऑच्छे से धोल लिया है और अब हम इसको 5 मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे ताकि यह थोड़ा सा खिलांख क्योंकि अभी हम roast करेंगे मौंखपली तो यहाँ पर मौंखपली में डाल दिया है और अब हम मौंखपली को roast कर लेंगे यानि की भोन लेंगे तो अभी आप देख सकते हो मौंखपली बहुत अच्छे से भोन रही है मौंखली को लगबग 2-3 मिट के लिए हम अच्छे से भून लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो मौंखली लगबग अच्छे से भून चुकी है यह चटकने लग गई है तो अब हम मौंखली को अलग प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरीके से सारी ही मौंखली को अलग प्लेट में निकाल लेंगे तो अब हम वापस से कडाही में डालेंगे एक बड़ा चमच सर्चो का तेल आप जिस भी ओयल में बनाना चाहते हो बना सकते हो तो यहाँ पर एक बड़ा चमज मैंने इसमें सर्चो का तेल डाल दिया है और अब हम तेल को थोड़ा सा गरम होने देंगे तो अब आप देख सकते हो तेल थोड़ा सा गरम हो गया तो इसमें हम डालेंगे आदा चमज राई यानि की सर्चो मैं आधा चमच मैंने इसमें डाल दिया है जीरा अब यहाँ पर आप दिया सकते हैं अम इसमें तो कड़ी पटर ढलने के बाद ही मुझा दिया है तो मैं अब इसमें कड़ी पत्त डाल देती हूँ तो अभी मैं प्यास को इस तरीके से थोड़ा सा किनारे करूँगी और यहाँ पर 10 से 12 कड़ी पत्त डाल दिया है मैंने कड़ी पत्त को थोड़ी देर के लिए इस तरीके से पकने देंगे कड़ी पत्ता से हमारी जो पोहे हैं हमें टेश्ट बहुत ही बढ़ी आएगा तो बस इस तरीके से इसको मिक्स कर दूंगी और थोड़ी देर के लिए इनको हम भूनने देंगे यानि कि प्यास को भी थोड़ा सा हम अभी भूनने देंगे तो अब यहां पर आप देख सकते हो हमारी लगबक बढ़ियां से भून चुकी है तो अब अम इसमें डालेंगे मेची तो यहां पर तीन हरा मेच ले ले लिया था मैंने इसको दो भागों में कटकर लिया बीच से इसको फार लिया है और काट करके डाल दिया है तो बस मेची को भी हम थोड़ा सा इस तरीके से और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी तो यहाँ पर हल्दी जादा नहीं डालना है थोड़ा सा हम इसमें हल्दी डालेंगे कलर के लिए और इसको भी हम थोड़ा सा चलाएंगे इसको चलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे हरा मतर तो यहाँ पर हरा मतर ले लिया है मैंने इ तोड़ी देर भुन चुके हैं तो अब ये मटर पक गए हैं तो अब हम इसमें डालेंगे पोहा मटर जब थोड़ा से सॉफ्ट हो जाए तो इसमें आप डाल दीजी पोहा तो अब हम इसमें पोहा डाल देते हैं सारे ही पोहे को इसमें डाल देंगे अभी आप देख सकते हो कितना खिला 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 पुआ हो गया है तो अब हम सारे ही पोहे को डाल देंगे इस तरीके से तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारे ही पोहे को मैंने डाल दिया है और अब हम पोहे को अच्छे से मिक्स करेंगे सभी चीजों के साथ पोहे को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये पोहा दोस्तों बहुत ही टेश्टी बहुत ही जबढ़जस्त बन करके तयार होगा एक बार मेरे तरीके से कांदा पोहा आप ज़रूर बराएगे आपको बहुत-बहुत पसंद आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से हम पोहे को लगतार चलाएंगे Gas की Flame को मैंने Medium रखा है तो अभी आप देख सकते हो पोहे को मैंने बहुत ही अच्छे से Mix कर लिया है और इसका Color देखी बहुत ही प्यारा लग रहा है तो अब हम इसमें डालेंगे मौंखली जो हमने मौंखली रोष्ट करके रखा था ना सारी ही मौंखली को इसमें डाल देंगे अभी आप देख सकते हो पुहा कितना खिला खिला है तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारी ही मौंखली को मैंने डाल दिया है तो मौंखली को डालने के बाद इसको बढ़िया तरीके से मिक्स करेंगे आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि ये पोहा कितना खिला-खिला और कितना जबर्जस्त बना हुआ है तो अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के एकॉर्डिंग नमक आप अपने हिसाब से डालिएगा तो नमक डालने के बाद इसको बढ़िया तरीके से मिक्स करेंगे तो उमीदे दोस्तों कि आज की ये बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पोहे की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए साथी बेल आइकन को प्रेस करिए आल पर क्लिक कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे तो यहाँ पर पोह अच्छे से मिक्स हो गया तो अब हम इसमें डालेंगे बारी कटी हुई हरी धनिया गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है पोह हमारा रेडी है तो यहाँ पर हरी धनिया को डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे इसके बाद इसको शरू करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो धनिया को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने तो यहाँ पर आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कि पोह हमारा कैसा बनाए और अब हम पोहे को निकालेंगे अलग प्लेट में तो अभी आप देख सकते हूँ पोहे को मैंने अलग प्लेट में निकाल ले आए और ये दिखने में बहुत ही जबर्जस्त लग रहे हैं दोस्तों तो फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में ऐसे ही नहीं नहीं और इजी रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक क्यार दोस्तों बाई